हेलो दोस्तों, मेरा नाम है रुपेश कुमार महतो और आपका हमारे यूट्यूब चैनल में वेलकम है। यहाँ हम class 12 English में विस्तास बुक से the tiger king चैप्टर से कल हम नेक्स्ट इससे पहले वीडियो में हमने उसका समरी देख लिया था, ठीक है। और यदि आप वो समरी वाला वीडियो का नहीं देखे तो उस वीडियो को आप ज़रूर देख लीजिए। मैं प्लेलिस्ट में या डिस्क्रिप्शन में, प्लेलिस्ट में वीडियो है और डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक डाल दूंगा, ठीक है। आप वहां से फुल समरी वाला वीडियो देख सकते हैं, उससे आपका tiger king कहानी में क्या बताया गया आप उससे परिचित हो जाएंगे, ठीक है। अब हम लोग, जैसा कि मैंने पिछला वीडियो में आपको बताया था कि समरी के बाद में इस चैप्टर में कुछ डाउट था आपका, तो उस डाउट को मैं इस क्वेश्चन आंसर वाला वीडियो से मैं आपको क्लियर कर दूंगा। तो चलिए इस वीडियो में बने रहते हैं और इसमें देखते हैं कि क्या क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो हमारे एग्जाम में पूछे जाने की संभावना है, ठीक है। तो चलिए पहला क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि who was the tiger king, tiger king कौन था, why did he get that name, और उसको यह नाम क्यों दिया गया था, ठीक है। तो इस चैप्टर में सबसे पहला क्वेश्चन हमारे मन में यही उठता है कि tiger king आखिर कौन था और उसको यह नाम दिया क्यों गया था, ठीक है। तो चलिए इसका आंसर को हम लोग पढ़ते हैं। तो the Maharaja Pratibandapuram is known as tiger king. जैसा कि मैंने समरी का पहला ही लाइन में आपको बताया था कि ये जो कहानी ये प्रतिबंधपुरम एक साम्राज्य की है, ठीक है, जहाँ पर आ, एक राजा है, ठीक है, जिनको tiger king के नाम से जाना जाता है। और he may be identified as his highness Zamindar general, वो ये सारे नामों से भी ये परिचित है, ये जाने जाने जाते हैं, आइडेंटिफाइड ये, ठीक है, पहचाने जाते हैं जमींदार जनरल के नाम से, किलेदार मेजर के नाम से, सर जिलानी जंगजंग बहादुर इनका ओरिजिनल नाम था, ठीक है। फिर M A D S C T C, फिर सी आर सी के, ये सब जो है ना, ये शॉर्ट जो शॉर्ट फॉर्म में है, ये सब उसका नाम था राजा का, ठीक है, जिसका वर्णन इस बुक में नहीं किया गया, ठीक है। उसके बाद हम लोग देखते हैं कि but this name was shorten to the tiger king, लेकिन ये सारे नाम का लिए एक शॉर्ट नाम रखा गया था tiger king, ठीक है। इसी tiger king के नाम से ही राजा, कौन राजा, सर जिलानी जंगजंग बहादुर प्रतिबंधपुर साम्राज्य के राजा, ठीक है, ये tiger king नाम से ज़्यादा परिचित थे, ठीक है। और आखिर ये नाम इनको दिया क्यों गया था, ये हम लोग देखते हैं। तो he may he get that name because, उनको यह नाम दिया गया था क्योंकि tiger dominate his his mission and life. Tiger जो है ना अपने लाइफ और मिशन से डोमिनेट करता है, ठीक है। उसके बाद एस्ट्रोलॉजर फोरटोल्ड दैट, एस्ट्रोलॉजर ने यह बताया था, पहले ही बता दिया था कि his death would come from a tiger, उनकी जो मृत्यु होगी राजा की एक बाघ एक बाघ से आएगी, ठीक है, उनकी मृत्यु एक बाघ से होगी। ही किल्ड 99 टाइगर, उन ही किल्ड 99 टाइगर, उन्होंने सोवा बाघ मार, उन्होंने कुल निन्यानवे बाघ मार चुका था, ठीक है। वो जो महाराजा थे वो निन्यानवे बाघ मार चुके थे। But the hundred tiger, the wooden tiger takes its revenge, लेकिन जो सोवा बाघ था वो एक लकड़ी का बाघ था और उसने अपना रिवेंज यानी बदला लिया है ना, ऑन द किंग, राजा पर, जो सौवा बाघ था वो लकड़ी का बाघ था, उसने किंग पर बदला लिया एंड ही डाई, और किंग को मार दिया, किंग मारा गया, ठीक है। तो इस प्रकार उनको यह नाम क्या क्यों दिया गया था, क्योंकि उन एक जो ज्योतिष थे उन्होंने भविष्यवाणी की थी कि उनकी मृत्यु एक बाघ से होगी, इसलिए बाघ को मारने के लिए राजा को और अपने जी, जीवन को बचाने के लिए यह उनका एक मिशन बन गया था, अपने जीवन को सेव करने के लिए उनका एक मिशन बन गया था, इसलिए उनको Tiger King के नाम से उनको पुकारा गया, ठीक है, और उनको ये नाम दिया गया, ठीक है। उसके बाद हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं कि what does the chief astrologer tell, जो मुख्य ज्योतिष थे उन्होंने क्या बताया था, to be the cause of his Maharaja death, महाराजा की मृत्यु के बारे में उन्होंने क्या बताया था, ठीक है। तो क्वेश्चन ये है, इसका आंसर हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो the royal infant tells them that, royal infant का मतलब होता है शाही शिशु, इन्फेंट का मतलब होता है शिशु, नवजात शिशु, ठीक है। तो the royal infant tells them, जो रॉयल इन्फेंट यानी शाही शिशु, टेल्स देम, शाही शिशु को यह बताया गया कि, शाही शिशु के बारे में यह बताया गया कि all those who are born will one day have to die, सारे लोग जो पैदा हुए उनको एक दिन मरना ही होगा। There is nothing new in it, और इसमें कुछ भी नया नहीं है। He wants to know the real cause of his death, जो शाही शिशु यानी जो आ, जो राजा था उनका जन्म हुआ था तो वो अपना रियल डेथ के बारे में वो जानना चाहता था कि उनका वास्तविक मृत्यु किससे होगी या किस प्रकार होगी, ठीक है। तो द एस्ट्रोलॉजर टेल्स, एस्ट्रोलॉजर यानी मुख्य ज्योतिष ने बताया कि रॉयल इन्फेंट यानी जो रॉयल इन्फेंट का जो फादर है ना, वो पूछ रहा था कि उनकी मृत्यु, इस रॉयल इन्फेंट की मृत्यु किस कारण होगी, ठीक है। तो वो जो इस रॉयल इन्फेंट का फादर है वो इससे पूछता है मुख्य ज्योतिष से कि इनकी मृत्यु आखिर होगी कैसे। तो the royal the astrologer tells the royal infant, royal infant को बताया कि he was born in the hour of bull, जो रॉयल इन्फेंट है, जो नवजात शिशु है, वो वृषभ राशि में इनका जन्म हुआ है, ठीक है। वृषभ राशि में इस नवजात शिशु का जन्म हुआ है। The bull and the tiger are enemies, जो बुल यानी जो भैंस है, जो वृषभ है, एंड टाइगर यानी जो शेर है, बाघ है, वो दोनों एक दूसरे के काफ़ी ज़्यादा एनिमी यानी शत्रु होते हैं। Therefore his death will come from the tiger, इसलिए उसकी मृत्यु जो है ना, रॉयल इन्फेंट का मृत्यु, जो शाही शिशु जब बड़ा हो जाए तो उसका मृत्यु केवल बाघ से ही आएगी, ठीक है। तो ये बताया था मुख्य ज्योतिष ने उसके डेथ के बारे में, ठीक है, महाराजा के डेथ के बारे में। उसके बाद हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्ड देख रहे हैं।
कि इसमें बताया जा रहा है कि how does the tiger king die, आखिर tiger king की मृत्यु होती कैसे है, यानी किस प्रकार उसकी मृत्यु होती है। What happened when the Maharaja son third birthday was celebrated, महाराजा का बेटे का तीसरा जब जन्मदिन मनाया जाता है तब उस समय क्या घटना घटती है, हैपेंड क्या घटना घटती है, ठीक है। तो इसका आंसर हम लोग देखते हैं। तो the Maharaja bought a wooden toy tiger from a shop. महाराजा जो है ना वो एक लकड़ी का बाघ खरीद कर लाए थे, ठीक है, ब्राउट यानी खरीद कर लाए थे, कहाँ से, एक दुकान से, ठीक है। As a special gift, as a special gift on his third, on his son's third birthday, किस लिए, उसके बेटे के तीसरे जन्मदिन के स्पेशल गिफ्ट के लिए, स्पेशल गिफ्ट के रूप में उन्होंने एक टॉय टाइगर को खरीद कर लाया था एक शॉप से, ठीक है। उसके बाद देख रहे हैं कि ऑन that day, उसी दिन, father and son played with the toy tiger. उसी दिन जो बाप है और यानी महाराजा है और बेटा यानी रॉयल इन्फेंट, सॉरी जो बेटा है सन, ठीक है, वे उसी दिन खेल रहे थे। दोनों किसके साथ खेल रहे थे, उस टॉय टाइगर के साथ खेल रहे थे। इट सरफेस वाज रफ, और ये जो टॉय टाइगर था उसका सरफेस काफ़ी रफ था, यानी खुरदरा था, ठीक है, खुरदरा था, ठीक है, काफ़ी खरोच निकला हुआ था, ठीक है। तो one of those needle like sliver, यानी सुई के जैसे, सुई के जैसे जो सिल्वर यानी जो उनका खुरदरा सरफेस पर जो निकला हुआ था वो नीडल यानी सुई के जैसे थे, और काफ़ी सारे वन ऑफ those needle, ठीक है, वन ऑफ those needle काफ़ी सारे निकले हुए थे, और उनमें से कोई एक needle, one of those needle, ठीक है, pierced the Maharaja right hand, महाराजा के दाहिने हाथ के उंगली में चुभ जाता है, ठीक है, pierced the Maharaja right hand, महाराजा के दाहिने हाथ पर चुभ जाता है, ठीक है। The next day infection flared up in his hand, और नेक्स्ट डे, ठीक है, जिस दिन खेल रहे थे बर्थडे वाले दिन, उसके एक दिन बाद यानी नेक्स्ट डे जो महाराजा का हाथ में जो इन्फेक्शन है वो फैल जाता है, ठीक है, और next day infection flared up in his hand, उनके हाथ में फैल जाता है। इन फोर डे, और लगभग चार दिनों में it develops into a suppurating sore, और चार दिनों में ये जो है ना काफ़ी बड़ा एक सूजन जैसा हो जाता है, ठीक है, फूल जाता है, ठीक है, काफ़ी यह इन्फेक्शन डेवलप यानी बहुत बड़ा यह विकसित हो जाता है, यह इन्फेक्शन जो फ्लड अप, ये जो सूजन था वो काफ़ी ज़्यादा विकसित हो जाता है, ठीक है, बहुत बड़ा हो जाता है और पूरा हाथ को वो फैल जाता है, पूरा हाथ पर वो इन्फेक्शन। एज ए रिजल्ट क्या हुआ, the tiger king die, और और इस प्रकार tiger king की मृत्यु है और इन्फेक्शन फैल गया। तो उसके बाद देखिए उनका इलाज भी हुआ था, लेकिन इस इस क्वेश्चन में इतना ही हम लोग लिखेंगे और नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग जानेंगे कि इसके बाद क्या हुआ था, ठीक है। तो उसके बाद देख रहे हैं कि how did the Diwan and his wife help the tiger king in finding the hundred tiger. जो दीवान था उनके मंत्री था, ठीक है, महाराजा का, और वाइफ उनकी जो दीवान की वाइफ थी, ठीक है, वो हैपन यानी किस प्रकार finding the help finding the hundred tiger, यानी वो सोवा बाघ को ढूंढने में किस प्रकार महाराजा का हेल्प किया, किंग का किस प्रकार हेल्प किया, कौन हेल्प किया, दीवान और उसकी पत्नी किस प्रकार सोवा बाघ ढूंढने में महाराजा का हेल्प किया, ठीक है। तो इसका आंसर हम लोग देख रहे हैं।
The Diwan and his wife knew that, दीवान और उसका पत्नी जानती थी, यानी जानते थे कि if the Maharaja did not find the hundred tiger soon, यदि जल्द ही यदि महाराजा सोवा बाघ को ढूंढ नहीं पाते हैं, the result could be quite dangerous, तो जो परिणाम होगा काफ़ी भयंकर होगा। So they arrange a tiger from the People's Park in Madras, इसलिए वे जो वे जो दीवान और उसका वाइफ है वो मद्रास के पीपल पार्क से एक टाइगर को अरेंज यानी बंदोबस्त करते हैं। एट मिड नाइट, और आधी रात को the tiger was taken straight to the forest, यानी सीधे सीधे जंगल में ले जाया गया उस टाइगर को, where the Maharaja was hunting, जहाँ पर महाराजा शिकार कर रहे होते हैं, ठीक है। He took a careful aim at the tiger, और जो महाराजा है उन्होंने टाइगर पर एक सावधानी पूर्वक एक निशाना लगाया, ठीक है। बट लेकिन bullet had missed the mark, लेकिन जो बंदूक से निकला हुआ गोली था वो अपना निशाना को चूक कर जाता है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। यहाँ पर सवाल पूछ रहा था कि किस प्रकार सोवा बाघ ढूंढने में दीवान और उसका पत्नी महाराजा का हेल्प किया, तो इस तरह पीपल्स पार्क मद्रास से सोवा बाघ को ढूंढ लिया, ठीक है, और महाराजा के सामने जंगल में आधी रात को भेज दिया और महाराजा उस पर निशाना लगाया लेकिन गोली चूक गया। तो इस प्रकार इसका आंसर हो गया। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what did the astrologer predict when the tiger king was born, जो ज्योतिष थे उन्होंने Tiger King के जन्म के समय क्या भविष्यवाणी की थी। तो ये दूसरा क्वेश्चन की तरह ही हो गया। तो चलिए इसमें भी देखते हैं आंसर क्या है। तो इसमें है कि when the tiger king was born, जब Tiger King का जन्म हुआ, द एस्ट्रोलॉजर प्रिडिक्टेड that, जो मुख्य ज्योतिष थे उन्होंने भविष्यवाणी की, प्रिडिक्शन का मतलब होता है भविष्यवाणी करना, ठीक है, कि the tiger king was born in the hour of bull, जो Tiger King है वो वृषभ राशि में जन्म लिए हैं। Tiger and bull are enemies, tiger होते हैं, टाइगर और बुल यानी बाघ और जो भैंस है वो एक दूसरे के काफ़ी बड़े शत्रु होते हैं। So that one day tiger king would meet his death, इसलिए एक दिन जो Tiger King है, जो राजा है, वो अपना मृत्यु से जरूर भेंट करेगा, ठीक है। And his death would come from the tiger, और इसलिए उसकी मृत्यु बाघ से आएगी, ठीक है। जो Tiger King जो महाराजा है उसकी मृत्यु बाघ से आएगी। क्यों बाघ से आएगी? क्योंकि वो वृषभ राशि में जन्म लिया था राजा, और राजा और बाघ और बुल एक दूसरे के शत्रु होते हैं, इसलिए एक दिन महाराजा अपनी डेथ से मिलेंगे, मृत्यु से मिलेंगे, और उसकी मृत्यु किससे होगी? एक टाइगर से होगी। तो चलिए इसका भी आंसर हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what did what was the Maharaja feeling when he killed the hundred tiger. महाराजा जब सोवा बाघ को मार देते तब वे क्या महसूस करते, क्या फीलिंग करते, क्या फील होता है उनके मन में, ठीक है। तो इसका आंसर हम लोग देखते हैं कि when कि when the Maharaja killed the hundred tiger, जब महाराजा सोवा बाघ को मार देते, he became very happy to see it, वह इसे देखकर बहुत ज़्यादा खुश होते। As commanded by tiger, as commanded by king, और राजा के आदेश के अनुसार the dead tiger was taken in procession through the town and buried. महाराजा के आदेशानुसार जो मरा हुआ बाघ था उसको प्रोपेशन मतलब जुलूस के रूप में टाउन यानी पूरे शहर में घुमाया गया एंड बरिड और उसको दफनाया गया, ठीक है, महाराजा के आदेश अनुसार ऐसा किया गया, ठीक है। A a tomb was erected over it, और टॉम मतलब एक मकबरा, इरिक्टेड यानी बनाया गया, ओवर it उसके ऊपर, जहाँ पर दफनाया गया उसके ऊपर में एक मकबरा बना दिया गया। तो इस तरह इसका आंसर हो गया। फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं कि whom did the tiger king want to marry, यानी tiger king जो राजा था, महाराजा था, क्या नाम था, सर जिलानी जंग जंग बहादुर, वे किससे शादी करना चाहते थे, ठीक है। तो इसका आंसर देख रहे हैं हम लोग कि the tiger king decided to marry in the royal family of a state with the large tiger population, यानी महाराजा जो tiger king थे वे बहुत बड़े टाइगर पॉपुलेशन वाले साम्राज्य की एक लड़की से शादी करना चाहते हैं, ठीक है। और वो भी लड़की कैसी होनी चाहिए, रॉयल फैमिली की होनी चाहिए, ठीक है, यानी शाही खानदान की होनी चाहिए। The Diwan found out the right girl, जो मंत्री थे दीवान, वे ऐसा लड़की ढूंढने में सफल हुए। Maharaja Jang Jang Bahadur killed five और six tiger each time he visited his father in law. महाराजा जो जंग जंग बहादुर थे वे जितन जब भी अपने फादर इन लॉ यानी ससुराल जाते थे तब वे पाँच से छः टाइगर को मार देते थे रास्ते में। इन this way, इस प्रकार he was able to kill ninety nine tiger, और इस प्रकार वे निन्यानवे बाघ मारने में सफल हुए। तो इस क्वेश्चन के यहाँ पर आंसर हो गया कि वो किससे शादी करना चाहते थे, वो एक ऐसा, तो इसका आंसर है कि वो एक ऐसे खानदान के लड़के से शादी करना चाहते थे जिसके साम्राज्य में, ठीक है, वो रॉयल फैमिली की लड़के से शादी करना चाहते थे और रॉयल फैमिली एक ऐसे स्टेट का होना चाहिए जिस स्टेट में लार्ज टाइगर पॉपुलेशन हो, ठीक है। तो ये हो गया इसका आंसर। और उसका फिर उसके बाद लास्ट क्वेश्चन है कि सॉरी इसके बाद एक और क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसमें है कि how did the tiger king meet his death, tiger king जो था बाघ राजा वो अपनी मृत्यु से किस प्रकार मिला, ठीक है। तो यहाँ पर देख रहे हैं the tiger king met his end, tiger king अपने अंत से मिला, अपने डेथ से मिला। The king decided that a wooden toy tiger was a perfect gift for his son's third birthday. एक लकड़ी का जो बाघ होगा वो उसका बेटे का तीसरा बर्थडे के लिए एकदम परफेक्ट गिफ्ट होगा। One day he was playing with that wooden toy tiger, और एक दिन वे दोनों उस टॉय टाइगर के साथ खेल रहे थे।
ठीक है। One of the sliver pierced the Maharaja right hand, और जो टॉय टाइगर के सरफेस पर जो परसेड यानी काफ़ी ज़्यादा सिल्वर निकला हुआ था, वो इनमें उनमें से कोई एक पर सिल्वर जो है ना वो pierced the Maharaja right hand, महाराजा के राइट हैंड में चुभ जाता है, परसेड चुभ जाता है, ठीक है। और infection spread all over the arm, और पूरा बाह में उनका इन्फेक्शन फैल जाता है। थ्री सर्जन, हाँ देखिए यहाँ पर मैंने बताया था कि, कि इसका इसके बाद क्या होगा, तो चलिए इसमें देखते हैं कि किस तरह उनका इलाज हुआ था। तो देख रहे कि infection spread all over the arm, ठीक है, इन्फेक्शन पूरा बाह में फैल गया। Three surgeons performed an operation, तीन सर्जन्स आए मतलब चिकित्सक आए, ठीक है, जो उनका ऑपरेशन किए, but couldn't save the king. Operation successful रहा लेकिन वे किंग को बचा नहीं पाए और इस तरह Tiger King का डेथ हो गया। Tiger king couldn't save, tiger king को बचा नहीं पाए। तो इस तरह Tiger King अपना मृत्यु से मिला, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। और लास्ट हमारे पास क्वेश्चन है, ठीक है, लास्ट हमारे पास क्वेश्चन है कि how does the hundred tiger take its final revenge upon the tiger king. जो सौवा बाघ है वो किस तरह अपना बदला पूरा करने में सक्सेस होता है टाइगर पर, ठीक है, Tiger King पर, कि Tiger King पर जो सौवा बाघ है वो किस तरह अपना फाइनल रिवेंज यानी अंतिम बदला लेता है, ठीक है। तो इसका आंसर देखते हैं कि the hundred tiger takes its final revenge upon the tiger king by toy tiger. जो सौवा बाघ है वो अपना फाइनल रिवेंज यानी अंतिम बदला Tiger King पर एक टॉय टाइगर के रूप में लेता है, यानी टॉय टाइगर यानी खिलौना वाला बाघ के रूप में अपना अंतिम बदला लेता है, जो कि मेड ऑफ वुड, जो कि लकड़ी का बना हुआ था। The wooden tiger's rough surface had tiny slivers all over it. जो लकड़ी का खिलौना वाला बाघ था उसके पूरे सरफेस पर छोटे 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 टीनी सिल्वर्स, ठीक है, छोटे छोटे टीनी सिल्वर्स जो पूरे निकले हुए थे, ठीक है, all over it. One of the slivers pierced the Maharaja right hand, और उन्हीं में से कोई एक सिल्वर जो है ना महाराजा के दाहिने हाथ में चुभ जाता है, ठीक है। और राइट हैंड कब कि while playing with the with it with the prince, जब वे अपने प्रिंस के साथ इसके साथ खेल रहे होते, ठीक है। तो infection fled into all over arm, infection जो है ना वो पूरे बाह में फैल जाता है। फिर three surgeons operated on him, तीन सर्जन जो है वो उनका उपचार करते हैं, बट कुडंट सेव हिम, लेकिन उनको बचा नहीं पाते। एटलीस्ट एट the last, और अंत में the astrologer prediction came true, और अंत में जो ज्योतिष ने भविष्यवाणी की थी उनका उनका भविष्यवाणी एकदम सही सिद्ध होता है, ट्रू सिद्ध होता है। Thus the hundred tiger took its revenge upon the tiger king, और इस प्रकार सोवा बाघ महाराजा पर अपना अंतिम बदला लेता है। तो इस क्वेश्चन का यहाँ पर आंसर समाप्त होता है। तो देखिए आप यदि गौर से देखे होंगे तो यहाँ पर घूर फिर का वही कहानी बता रहा है कि किस तरह महाराजा का मृत्यु होता है हर क्वेश्चन में, ठीक है। तो यदि आप समरी को याद कर लेंगे, एक पेज का समरी आप उसको याद कर लेंगे तो आपको इस चैप्टर में कोई भी क्वेश्चन आंसर को याद करने की ज़रूरत नहीं होगा, केवल आप एक समरी को याद कर लीजिए, ठीक है। तो यदि फिर भी इसका आपको पीडीएफ चाहिए, मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक डाल दूंगा, ठीक है, पीडीएफ का लिंक डाल दूंगा, ठीक है, आप वहां से इसको डाउनलोड करके कॉपी में लिख सकते हैं यदि आप फेयर कॉपी बना रहे हैं तो। और इस चैप्टर का मैं यहीं पर दी एंड करता हूं। तो यदि वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए वीडियो को। और हमारे चैनल से बनने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।